Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
कि इलेक्शन को कैसे प्रभावित किया जाए, इलेक्शन को कैसे जीता जाए, क्योंकि जनता ने, खासकर गरीब और किसान और नौजवानों ने बीजेपी को नकार दिया है। बीजेपी के प्रति नाराजगी है, बीजेपी की नीतियों के खिलाफ है। बीजेपी की कोई भी जो जनता को भरोसा दिलाया, कोई भी वादा पूरा नहीं हुआ है। जो कर्ज माफी की बात थी, कर्ज माफी ने निराश किया लोगों को, कर्ज माफी ने किसानों को निराश किया। गन्ना भुगतान की बात एक बार कहना, दो बार कहना, तीन बार कहना, सरकार इस बात से बचती है कि बकाया कितना है। जब भी सरकार से यह सवाल किया जाता है कि गन्ने का भुगतान होना है, किसानों का बकाया है, सरकार ये कहती है कि हमने इतना पेमेंट किया है। सवाल पेमेंट का नहीं है, सवाल हमेशा विपक्ष ने और किसान ये पूछता है कि बकाया कितना कब दिया जाएगा। आज भी उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा किसानों का पैसा बकाया है चीनी मिलों पर, उससे नाराजगी है। नौजवान बड़े पैमाने पर बेरोजगार नौजवान था, उससे नाराजगी है। इसीलिए स्ट्रेटजी के तहत जो रोड शो हुआ, पांच माइल का, चार माइल का, कुछ किलोमीटर का रोड शो हुआ, इसीलिए हुआ कि चुनाव को प्रभावित किया जाए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सड़क को जल्दी खोला जाए, लेकिन रोड शो इसलिए हुआ कि चुनाव पे भी थोड़ा ना थोड़ा असर पड़े। एक तरफ प्रधानमंत्री असर डाल रहे थे, दूसरी तरफ मुख्यमंत्री चले गए। गंगा में तो सब स्नान करते हैं, हम और आपको जीवन में कई बार मौका मिलता है और कई बार हम गंगा में स्नान करते हैं, लेकिन लाइट काट करके इस गंगा में स्नान करने का काम तो केवल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कर सकते हैं। तो एक तरफ रोड शो और दूसरी तरफ प्रभावित करने के लिए दूसरी तरफ कार्यक्रम। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है, कैराना और नूरपुर की जनता ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बड़े पैमाने पर मतदान किया है। अब उसका असर दिखाई दे रहा है, क्योंकि बीजेपी खुद स्वीकार कर रही है कि कहीं ना कहीं वोटिंग मशीन में गड़बड़ी हुई है। जब विपक्षी पार्टियां सब गई इलेक्शन कमीशन में, तो अपनी कमी छिपाने के लिए वो भी जाकर के इलेक्शन कमीशन से शिकायत करने गए। वो भी इस बात की पुष्टि करते हैं, कहते हैं, उनके लोग भी कहते हैं कि कहीं ना कहीं मशीन में कोई स्नैग हुआ है, कोई खराबी आई है, ये खराबी कैसे आ गई? और आज के जमाने में ये बात कहना, क्योंकि गर्मी ज्यादा थी, टेम्परेचर ज्यादा था, इस वजह से मशीन खराब हो गई। और अगर टेम्परेचर से मशीन खराब हो रही है तो स्ट्रेटजी के तहत केवल उन्हीं बूथों की मशीन क्यों खराब हुई जहां पर समाजवादी, आरएलडी और तमाम दल जिन्होंने गठबंधन का समर्थन कर रहे थे, उनकी बूथ की मशीन क्यों खराब हुई? और जगह भी चुनाव थे, महाराष्ट्र में गोंदिया में जरूर खराब हुई इतने बड़े पैमाने पर। इसलिए हम कहीं ना कहीं ये शक होता है कि जो मशीनें भी खराब की गई हैं वो स्ट्रेटजी के तहत उन्हीं बूथों के खराब की गई हैं जहां पर उन्हें वोट कम मिलना था। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि जिस तरीके से जनता बाहर निकल करके आई है, जनता ने जिस तरीके से मतदान किया है, बीजेपी को एकदम हार का मुंह देखना पड़ेगा जब परिणाम आएगा। इसलिए मैं एक बार फिर अपनी बात को दोहराता हूं कि EVM पर भरोसा नहीं है, EVM पर भरोसा कम हुआ है। अब तो और राजनीतिक पार्टियां भी कहने लगी हैं। मुझे खुशी है कि कांग्रेस पार्टी भी इस बात को कह रही है कि बैलेट से वोट पड़ना चाहिए। मैं अन्य राजनीतिक दलों को एक बार फिर कहूंगा भी, मिलके भी कहूंगा कि EVM से वोट नहीं पड़ना चाहिए, वोट बैलेट से पड़ना चाहिए। दुनिया के तमाम देश हैं जहां बैलेट से ही वोट पड़ता है। ये बड़ा सवाल है लोकतंत्र के लिए। इसलिए इन चुनाव ने कहीं ना कहीं आंख खोल दी है कि एक बार फिर हम लोगों को एक होकर के EVM के खिलाफ बात रखनी पड़ेगी, क्योंकि जितनी मशीनें खराब हुई वो आपके पास भी सूची है, उन सूचियों को मैं नहीं पढ़ूंगा। लेकिन सुनने में आ रहा है कि जहां पर ज्यादा देर EVM या वीवीपैट खराब थी वहां मतदान होने जा रहा है। मुझे उम्मीद है कि जितनी मशीनें खराब थीं या जिस जगह शिकायत आई है वहां इलेक्शन कमीशन एक बार फिर मतदान करा करके कम से कम लोगों को मत करने का अधिकार देने का काम करेगा।